साथियों नमस्कार, मैं आपका मित्र के पांडे अपने YouTube channel panchang dekhna sikhe tatha jyotish bane में हार्दिक स्वागत करता हूं। आप प्रतिदिन के तिथि, नक्षत्र, योग का मान, द्वादश लग्न, घंटा मिनट में विवाह, उपनयन, वधु प्रवेश, किसी प्रकार के मुहूर्त की विस्तृत जानकारी, कुंडली के अध्ययन, panchang देखना कैसे सीखें तथा अन्य समस्याओं के लिए इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं।
जय श्री राम। आज हम लोग देखते हैं, अपने विषय की ओर बढ़ते हैं, रसोई घर के दोष एवं निवारण। रसोई घर के दोष और निवारण के बारे में हम लोग आज चर्चा करते हैं। आजकल इस नए युग में मकान नए आधुनिक तरीके से बनाए जा रहे हैं, परंतु ध्यान देने योग्य बात है कि आपकी रसोई घर में क्या वास्तु दोष तो नहीं है। क्या आपके घर रसोई जो है, जहाँ पर आप खाना बनाते हैं, वहाँ पर उस घर में वास्तु के अनुसार ही तो है या उसके विपरीत है? क्योंकि मानव जीवन में मानव के शरीर को स्वस्थ बनाए रखने के लिए भोजन की अत्यधिक महत्व होता है। अतः भवन में पाकशाला का निर्माण भी वास्तुशास्त्र के अनुसार होना आवश्यक माना गया है। इसे हमें ध्यान देना चाहिए, जिससे कि हमें भवन में रखने वाले सभी सदस्य, जो भवन में रहने वाले सभी सदस्य हैं, वह स्वस्थ रहें। वास्तुशास्त्र में दक्षिण पूर्व अर्थात आग्नेय कोण का स्वामी अग्निदेव को माना गया है। अतः यहाँ पर पाकशाला बनाना अत्यंत उपयुक्त है। अग्नि में जो है, अग्नि में तेज होता है, इसलिए हमारे ऋषि मुनियों ने अग्नि कोण को रसोई घर के पाकशाला के लिए शुभ कोण दिशा बताए हैं। सही दिशा में भोजन बनाने पकाने से खाने वाले व्यक्ति भी अच्छी बुद्धि एवं बल के होते हैं। तथा यहाँ पर यह भी कुछ विशेष बातें ज्ञानवर्धक दिया जा रहा है, जिसे आप ध्यान से देखें, जिससे पाकशाला जो है उसमें कोई आपका दोष उत्पन्न न हो पाए। तो ध्यान दें, भोजन पकाने वाले का मुंह सदा पूरब दिशा में रहना चाहिए। यानी रसोई घर में जो भी व्यक्ति भोजन पुरुष या महिला बना रहे हैं, उनका मुख जो है सदा पूरब दिशा में होनी चाहिए। पानी रसोई घर के ईशान कोण में रखना चाहिए। चूल्हा पाकशाला की अग्नि कोण में रहना चाहिए। पानी के स्थान पर चूल्हे को कम से कम सात फीट की दूरी पर रखनी चाहिए। स्थान का अभाव रहने पर वायव्य कोण में भी आप पाकशाला बना सकते हैं। ईशान एवं नैऋत्य कोण पर भूल से भी पाकशाला न बनावें। भारी बर्तन रसोई घर में में दक्षिण दिशा में रखें। खाद्य सामग्री को उत्तर दिशा में रखना चाहिए। भोजन पकाने के बाद चूल्हे पर बर्तन नहीं रखें, उसे नहीं छोड़ें। रसोई घर को प्रकाश युक्त खुला हवादार होना रखना चाहिए। रसोई घर में बिजली लाइट आग्नेय कोण में लगाएं। रसोई घर का दरवाज़ा पूर्व में नहीं रखें। चूल्हा सीधा दरवाज़ा के सामने नहीं रखनी चाहिए। दीवार पर कलर पीला होना चाहिए। फ्रिज रसोई घर के में नैऋत्य एवं ईशान कोण में नहीं रखें। ये सारी बातें जो आप लोगों को दी जा रही है, इसे आपको परहेज करना चाहिए, इसका ध्यान देना चाहिए। डाइनिंग टेबल आयताकार होना चाहिए। डाइनिंग टेबल पर खाना खाते समय मुख पूर्व दिशा में होना चाहिए। जूठे बर्तन नैऋत्य कोण में न रखें। स्थान अभाव में रसोई घर वायव्य में रख सकते हैं, परंतु गैस चूल्हा अग्नि कोण में कम से कम रखें तो दोष कम होता है। इस प्रकार रसोई घर के बारे में हम लोगों ने देखा कि उसके दोष के निवा और उसके निवारण किस प्रकार किए जाते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगता हो तो लाइक, शेयर तथा सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद।